अलो माई डियर फ्रेंड्स यूटूब चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तो आज मैं आपसे शेयर करने बळा हूँ बहुत रहीँ खास इटिंग के बाड़ें दोस्तो बहुती कमाल का सेटिंग है ये सेटिंग आपको बहुत संद आएगा दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो के साथ मेरे साथ बने रहे हैं और दोस्तों यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजेगा प्लीज दोस्तों और दोस्तों में सेर कीजेगा तो चलिए सिंपली दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं सब्सक मोईल में बहुत सारे personal data होते हैं बहुत सारे वक्त में आपका smartphone को use करने के लिए आपके दोस्त या family member में कोई मांग लेते हैं तो आप personal data के वज़े से मोईल देने में हिच की चाहते हैं देने का दिल नहीं करता लेकिन देना पड़ता है तो इसके लिए इस setting को आप on कर देंगे इसकी मदद से आप जो भी सामने वाला आपको बोलेगा कि मुझे एक application यूज करना है तो simply उसका permission देगे उसके सेवा वो कुछ नहीं कर सकता है तो simply आपको जाना है settings में किसी भी मोईल जो भी company का मोईल हो आपको उसमें जाना है settings में settings में जाने के बाद आपको जाना है security and lock screen में तो simply security and lock screen पे क्लिक करेंगे उसके बाद मेरे मुझे में सबसे नीचे है लेकिन आपके मुझे में जहां पे भी हो खोज लेंगे screen pinning इसका नाम है screen pinning अगर आपको आपके पास कोई और company का handset हो गर उसमें screen pinning नहीं मिलडा हो तो simply search बार में search भी कर सकते है screen pinning तो simply screen pinning पे क्लिक करेंगे और दोस्तों यहां आपको off होगा तो इसको simply on कर देना है on करेंगे तो आपके सामने ask for password before unpinning unpinning के वाद password मांगे इसको भी on कर देंगे उसका simply आपको back हो जाना है back होने के बाद जो भी अगर आपसे कोई mobile मांगता है तो बोलता है मुझे एक application यूज करना है तो जो भी application वो यूज करना चाहता है तो simply उसको open कर दें open करने के बाद आपको recent button पे type करना है recent button पे type करने के बाद ऊपर के तरफ आपको three dot में लेगा तो simply three dot पे click करेंगे उसके बाद यहां pin हैथे simply pin पे click कर देंगे pin पे click करने के बाद यहां आपको notification रहीज करने के बाद और कि unpin कैसे करना है इसमें बता रहा है recent button और back button को साथ में दवाना है तो यह unpin हो जाएगा तो simply आप इसको go it कर दें go it करने के बाद यह application आपका work करने लगेगा और दोस्तों को भी button आप दवाएंगे तो को भी button आपका काम नहीं करेगा कुछ भी नहीं काम करेगा सिर्फ यह एक application ही काम करेगा यह बहुत ही खास बहुत ही अच्छा setting है दोस्तों मुझे personally अच्छा लगा और इसके बाद आपको unpin करना है तो simply दोस्तों unpin करने के लिए back और recent button पर साथ में एक motor type करेंगे तो आपसे fingerprint मांगेगा या screen lock मांगेगा अगर face lock होगा तो automatic यह unpin हो गया है दोस्तों इस तरीका से आप अपने setting को on करके benefit उठा सकते हैं दोस्तों अगर यह वीडियो अच्छा लगे तो please like करें इस वीडियो को दोस्तों में share करें वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत सुक्रिया थाइंक्यू दोस्तो बाई बाई